नई सुभा के यूट्यूब चैनल को विजिट करने का शुक्रिया मजीद मालूमाती मवाद के लिए सब्सक्राइब किजिए हमारा यूट्यूब चैनल या विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट www.naysubha.org naisubeh.org असलाम वालेकुम नई सुभा के इंडिपेंडेंट लिविंग प्रोग्राम के आडियो लर्निंग टिटोरियल्स के साथ मैं हूँ आईशा एहमद आज हम आपको स्ट्रॉबरी मिल्कशेक की रेसिपी सिखाएंगे स्ट्रॉबरी मिल्कशेक बनाने के लिए जनाज़ा की जरुवात है उसमें स्ट्रॉबरी इस पांच से छे अदद दूद दो कप चीनी फोल टेबल स्पून ट्रैट्रा पैक क्रीम का पैकेट एक छोटा सा तरकीब स्ट्रॉबरी इसको अच्छी तरीखे से दो कर काट कर फ्रीजर कर लें क्रीम के पैकेट को भी कुछ देर के लिए फ्रीजर में रख दें दो कप दूद ब्लेंडर में शामिल करें अब इसमें स्ट्रॉबरी इस डाल दें स्ट्रॉबरी डालने के बाद इसमें चीनी भी शामिल कर दें इसको अच्छी तरीखे से ब्लेंड कर लें ब्लेंड करने के बाद आप इसमें क्रीम शामिल करके भी इसको ब्लेंड कर दें लास्ट में इसमें बरफ डालके अच्छी तरीके से मिक्स करके ग्लास में निकालकर ठंड़ा ठंड़ा पेश करें इसी स्ट्रॉबरी मिल्क शेक में आप चाहें तो बनानाज भी एट कर सकते हैं अपनी किसी भी मिलक शेक को मजीद मज़ेदार बनाने के लिए उसमें आइस कृम भी शामिल कर सकते हैं यानि जब कंप्लीट मिलक शेक तयार हो जाए तो उसमें एक या दो स्कूप आईस क्रीम के मिला लिए उसको अच्छी तरह से ब्लेंट कर देए इस तरह मज़ेदार मिर्क शेक तैयार हो जाएगा इसको ग्लास में निकाले ग्लास को टिशू पेपर से रैप करके पेश करे तो ये थी हमारी आज की रेसिपी अगली रेसिपी के साथ दुबारा हज़े रूखे तब तक के लिए अल्ला हाफिज ये मालमाती मवाद नई सुभा की जानेट से पेश किया गया अपनी आरा के इज़ार के लिए कॉमेंट कीजिए या डिस्क्रिप्शन में दिये गए राप्ते के जराए इस्तमाल कीजिए